मैंने उसके लिए तो कुछ बोला ही नहीं। नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 पे सभी का स्वागत है। अब कुछ कह रहे हैं कि सर आप लेट क्यों हो गए? अरे कुछ जुगाड़ में लगे हुए थे। आज शनिवार और DAILY CURRENT AFFAIRS का वीकली रिवीजन है और मेरे कितने ही दोस्त हैं जो एग्जाम सेंटर के लिए निकल चुके हैं। कुछ एग्जाम बाइक पे होंगे, कुछ लड़कियां स्कूटी पे होंगी, कुछ कार में होंगे, कुछ ऑटो में होंगे, कुछ बस में होंगे। ऐसा है कि नहीं? और अगर इस समय उनको सेंटर के बाहर खड़े खड़े एक दो चीजें देखने को मिल जाएं तो कितना मजा आ जाएगा। बस मैं वही निर्णय ले रहा था कि रिवीजन तो करवाना ही है, तो क्यों ना रिवीजन कुछ ये करवा दिया जाए, सही है कि नहीं? और इन लोगों के लिए करवा दिया जाए कि भैया आपका एग्जाम है, आप सेंटर पे खड़े हैं, रिवीजन करवाना ही करवाना है, यही। हाँ हाँ अभी तो आपको रिवीजन करवाना ही करवाना है। तो प्लान सही है कि नहीं? कि भाई अभी 3 बजे वाले शिफ्ट में भी एग्जाम है, कल भी एग्जाम है, कल परसों भी एग्जाम है। और एक बात और, आज शाम को 7 बजे इसके जीएस के करंट अफेयर के हर प्रश्न का संपूर्ण निचोड़ करूंगा, समझ रहे हो ना? हर प्रश्न का संपूर्ण निचोड़ करूंगा, तो शाम को सब लोग रहिएगा। आज पिछले 10 महीनों के करंट अफेयर के 200 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर रिवीजन होगा, ठीक है। अब इसका फायदा जो बिहार दरोगा का एग्जाम देंगे उनको भी मिलने वाला है, जो यूपी का एग्जाम दे रहे हैं उनको भी, जो उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी कर रहे हैं उनको भी, और जो अन्य किसी भी एग्जाम को देने वाले हैं उनको भी। तो आज रिवीजन एकदम झमाझम प्लान सही है ना? अब वो कतर वाला 8 सैनिक वाला The 10 Minute Show बच जा रहा है, हम बड़ा उसमें परेशान है कि उसको कब करें कैसे करें, लेकिन उसी में देख लेते हैं, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो सब लोग रेडी हो जाओ। 200 में से 180 प्लस टारगेट एक, जैसे मोदी जी नहीं लेते हैं, राहुल गांधी की इस बार लोकसभा की 445 सीटों में 300 प्लस, तो आप भी टारगेट लीजिए कि पिछले 10 महीनों के करंट अफेयर में 200 में 180 प्लस, ठीक है ना, 180 प्लस, हाँ 200 प्लस भी कुछ लोग मार दिए हैं आज। बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी का मुजाहरा है ये। है कमेंट्रेटर नहीं बोलते हैं कि काफी उठा उठा के छक्के मारे हैं, बेहतरीन बल्लेबाजी का मुजाहरा है ये। सुनो, चाय का जुगाड़ हम कर लिए हैं आज के लिए, तुम लोग भी अपने चाय का कप लेके बैठ जाओ, समझ रहे हो? अभी हमारी चाय आ रही होगी, तुम भी चाय की चुस्की लेते लेते, हाँ इसका बीस है उसका, कुछ पान खा के भी बैठ सकते हैं। नहीं कुछ भी बनारस के जो लड़के होंगे एक आध दो पान गुलगुला, अब गुरु जी का बीस ही होगा, गुरु जी का बीस होगा, न लायक कहेंगे। आंसर करो, पहला क्वेश्चन पे आ जाओ, ठीक है। शुरू करते हैं ना, शुरुआत करते हैं। एक को करा 180 ट्रिपल प्लस, हाँ बिमल समझ रहे हो, तो नंबर, नंबर बूस्टर डोज है, देख रहे हो आजकल हम डोज दे रहे हैं।
देख रहे हो ना, बूस्ट कर रहे हैं, डोज दे रहे हैं। तो चलो भैया, जो जो लड़के लड़की सेंटर पे खड़े हैं लल्ला, अगर एग्जाम हॉल में अभी नहीं घुस रहे हो तो फिर यही देखो, बगल में नंबर लेने के चक्कर में मत पड़े रहना, व्यवहार बनाते रहना, मेरा ये ये टॉपिक तैयार है, तुम्हारा तैयार है। सेंटर पे भी ये वाला चलता है, लोलोपैथी, इसे हमारे शब्द में लोलोपैथी कहते हैं। अब देख लिए कोई लड़की या लड़का खड़ा है, अब वहां पहुंच के हम तो ये ये टॉपिक पढ़ लिए, तुम पढ़ी हो नहीं पढ़, ओ नंबर दो कल पढ़ा देंगे तुमको। <laughs> तो लोलोपैथी में ना लगे रहे। आइए आप, एक होकर है साउंड प्रॉब्लम, मारेंगे साउंड प्रॉब्लम सही हो जाओगे। हाई ठीक है, चलो शुरुआत करें। 2000 हो जाओ यार, 2000 हो जाओ झट से, सब है तरीके ये मतलब ठीक है, चलिए ठीक है, हाँ 2000 हो गए। चलिए शुभ शुभ पहला क्वेश्चन, आलिया भट्ट पहले में आ गई। देखिए फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो भैया आलिया भट्ट तो इस बार जीती हैं, लेकिन उनका साथ दिया है लोकेश के फेवरेट कृति सेनन ने। एक हमारा दोस्त था, रीजनिंग पढ़ाता था 2016-17 में, कहता था सर कृति सेनन मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, अब पता नहीं कौन अच्छी लग रही होगी, आलिया भट्ट और कृति सेनन। अगला पॉइंट, फिल्म पुरस्कार 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता है आपके अल्लू अर्जुन, वो नहीं झुकेगा नहीं साला, तो वही वाली बात है। अगला पॉइंट, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस। अच्छा तुम लोग क्वेश्चन ऑब्जर्व करना कि जो 10 महीने के 200 बेस्ट क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं, क्या वो पेपर में आने वाले? हाँ फिर ठीक है ना। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट में बी ऑप्शन आर्यन सबालेका, ठीक है ना, आर्यन सबालेका। अगला, पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन में? पुरुष सिंगल का खिताब, वो सर चाय आ जाए तो थोड़ा एक कप ला दीजिएगा, ठीक है। पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? तो सी ऑप्शन नोवाक जोकोविच, ठीक है ना, नोवाक जोकोविच ने। अगला क्वेश्चन, 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया जा रहा है? हाँ, कौन सा संस्करण आयोजित किया जा रहा है सर? आपके 18वां भारत में हुआ है। जो जो मेरे दोस्त जिनका जिनका एग्जाम है बहुत ध्यान से देख लो। दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली टोयोटा इनोवा कार किस देश में लॉन्च की गई है? सर भारत में लॉन्च की गई है, नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया है। चोकुआ चावल किस राज्य में पाया जाता है जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? बताइएगा। चोकुआ चावल किस राज्य में पाया जाता है जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? सर सी ऑप्शन असम को दिया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित किए गए मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब निम्न में से किसने जीता है? Miss Earth India 2023 sir B option Priyan Sen ने जीता है। क्वेश्चंस मैंने बहुत छांट छांट करके लाए हैं और विश्वास करना इस बार तुम्हारे पेपर में अभी थोड़ी देर में झलक जाएगा, अगर अभी थोड़ी देर में पेपर है तो। अगला, रामबन सुलाई शहद किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है?
जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? सर रामबन सुलाई शहद जम्मू कश्मीर से है। डेनियल मैकगाहे अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनी है, वह किस देश से संबंधित हैं? वह किस देश से संबंधित हैं? सर डेनियल मैकगाहे कनाडा से संबंधित। आजकल हम लोग के कनाडा से संबंध ठीक ठाक चल नहीं रहे हैं। आदित्य एल वन सूर्य और सौर प्रभाव मंडल का निरीक्षण करने वाला भारत का कौन सा मिशन है? सर आदित्य एल वन भारत का पहला ही मिशन है। हाल ही में पास किया गया नारी शक्ति बंधन 2023 अधिनियम संविधान का कौन सा संशोधन किस नंबर पे गया था? सर 128वें नंबर पे गया था, लेकिन 105वें पे पास हुआ है, ठीक है ना, छठवें पे। अगला तो ये निम्न में से किसे हाल ही में भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सर आर माधवन को नियुक्त किया गया है, आर माधवन को नियुक्त किया गया है। अगला पॉइंट, षणमुग रत्नम को हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? सर ये बने हैं सिंगापुर के। अगला point, global finance central report 2023 में किस गवर्नर को ए प्लस रेटिंग दी गई है? सर शशिकांत दास जी को दी गई है। देखो 200 क्वेश्चन है तो थोड़ा मैं तेज रहूंगा, ये बात तय है। अब मतलब उसमें तुम लोग ये मत कहना कि यार इतना तेज कौन पढ़ाता है। लल्ला एक घंटे 200 कोई डिटेलिंग तो करा नहीं रहा हूं कि बहुत समझाऊं इसको, ये तो रिवीजन राउंड है। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का नया प्रमुख सर वो बने हैं आपके मनीष देसाई जी, सी ऑप्शन। अभी हाल ही में आयोजित आ, अभी हाल ही में आयोजित किए गए एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? सर भारत ने जीता है एशिया कप 2023। किस देश ने हाल ही में इस्लामिक बैंकिंग, सर प्रायोगिक तौर पे कुछ क्षेत्र में रूस ने इस्लामिक बैंकिंग की शुरुआत की है। अगला, उत्केला हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है जिसका हाल ही में ज्योतिरादित्य सिंधिया जी द्वारा उद्घाटन किया गया? सर उत्केला, उत्कल दिवस यह सब संबंधित है उड़ीसा से। नए राज्यपाल भी उड़ीसा को मिले हैं रघुबर दास जी के राम ना, के नाम से, प्रोफेसर गणेशी लाल जी हटे हैं। वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? वेट लिफ्टिंग, भार उठाना है सर, इस बार भार उठाना है सऊदी अरब को। अगला पॉइंट, भारत में आयोजित किए गए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? भैया पूछ सकता है पेपर में, सेम यही क्वेश्चन आ जाएगा पेपर में, ये बात ध्यान रखना। One earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम, सर दोनों ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी निम्न में से किस राज्य में शुरू की जाएगी? भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी ये बन रही है तेलंगाना में। मोबाइल का स्क्रीन जाके चेंज करवा लेना। हाल ही में आयोजित किए गए एक सौ बत्तीसवें डूरंड कप का खिताब किसने जीता है? मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, मैं जब भी पढ़ाऊं, कोई टीचर जब भी पढ़ाए तो आप ये जरूर देखा करो कि क्वेश्चंस के लेवल कैसे रह रहे हैं, क्या वो एग्जाम ओरिएंटेड हैं कि खाली वो टाइम पास कर रहा है। ये आपका काम है। दुनिया स्मार्ट हो रही है, डिजिटल हो रही है, थोड़ा आप भी अपने से सचेत रहें। और आपको अगर ये भी महसूस हो कि नहीं सर ऐसे क्वेश्चन पेपर में नहीं आ सकते हैं, तो आप भी फ्री हैं मेरी क्लास से जाने के लिए, ठीक। और अगर हल्का सा महसूस हो नहीं सर आते हैं ऐसे क्वेश्चन, आ रहे हैं ऐसे क्वेश्चन, तो फिर लल्ला साथ देना, जी जान से जुड़ जाना। निम्न में से कौन इटालियन ग्रैंड प्रिक्स को लगातार दसवीं बार जीतने वाले? अब बताओ रेस तो बहुत होते हैं लेकिन ये लगातार दसवीं बार जीता है, तो फिर इस खिलाड़ी से प्रश्न बनता है कि नहीं? B option Max Verstappen, Max Verstappen. International e sports federation में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं बताइएगा? इंटरनेशनल ई स्पोर्ट्स फेडरेशन में चुने जाने वाले पहले भारतीय लोकेश सूजी जी बने हैं, लोकेश सूजी जी। अगला, पांच सितंबर को शिक्षक दिवस कितने राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षकों को पुरस्कृत किया गया है इस बार 2023 में? सर आजादी का हम लोग पचहत्तरवां अमृत महोत्सव, तो पचहत्तर ऐसे याद रखने के लिए। अगला, आदित्य एल वन को कौन से रॉकेट से लॉन्च किया गया है बताइए बताइए। आदित्य एल वन लल्ला, Aditya L one P S L V C सत्तावन, ठीक है ना, Aditya L one P S L V C सत्तावन। अगला, निम्न में से कौन दोहरे उपयोग के लिए डीजीसीए अनुमोदित प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला बहुउपयोगिता कृषि लघु श्रेणी का ड्रोन बन गया है? सर तीन सौ पैंसठ दिन एजी, तीन सौ पैंसठ दिन, याद है ये वाला जो हमने ट्रिक बताया था, एजी तीन सौ पैंसठ दिन हम तुम्हें सांस नहीं लेने देंगे, हैं? तो ये दोहरा उपयोग है ना, दोहरा उपयोग है पति का कि सुरक्षा भी और घर के काम दाम भी, धनिया मिर्ची भी। तो ए जी तीन सौ पैंसठ दिन हम तुम्हें सोने नहीं देंगे शांति से। अब याद रखने के लिए दोहरा उपयोग हो रहा है। अगला पॉइंट, काशी कल्चर पाथवे, आपके जो पेपर होने वाला उसमें ये इंपॉर्टेंट बनेगा क्योंकि ये बैठक हुई है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, और राइट आंसर है जी ट्वेंटी में एक प्रकार का घोषणा पत्र है। अगला, हाल ही में किसे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है <clears throat> बताइएगा। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 रवि कन्नन को दिया गया है, 2023 का रमन मैग्सेसे पुरस्कार। हाल ही में किसे रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? <clears throat> पहली महिला अध्यक्ष के रूप में सर, पहली महिला अध्यक्ष जया वर्मा सिन्हा, ठीक है ना। हमने उस दिन भी ट्रिक बताया था कि रेलवे की जय हो, रेलवे बोर्ड की अध्यक्ष है। गीतिका श्रीवास्तव निम्न में से किस देश में भारत की पहली महिला प्रभारी बन गई हैं? तो सर पाकिस्तान में। इससे पहले कोई महिला प्रभारी नहीं बनी थी, आजादी को सतहत्तर अठहत्तर साल हो चुके सर, कोई महिला नहीं बनी थी सतहत्तर साल। अगला, आधार से जुड़ा जन्म पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य कौन बन गया है?
पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य बना है नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत की पहली सौर सिटी सांची का उद्घाटन किया गया है? हर क्वेश्चन छांट के लाया हूं, आज 200 क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन में दम है अपने आप में। राइट आंसर है मध्य प्रदेश, राइट आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट, अंतरराष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन की मेजबानी निम्न में से किस स्थान पर की गई? अंतरराष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन की मेजबानी सर ए ऑप्शन ग्वालियर में की गई है। नाट्या बूचाथम टी ट्वेंटी में 100 विकेट लेने वाली एसोसिएट देश की पहली गेंदबाज बन गई हैं, वे किस टीम की खिलाड़ी हैं? सर ये हैं आपके थाईलैंड की। अगला, सातो किलमैन को हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? किनमैन सर वानुअतु, यही है ना? हाँ, वानुअतु के रूप में, ठीक है ना। देखो सातो अतु तू तू ता तू, ठीक है ना। अब तुम याद रखो तो तू लो तो तू। अब देखो एग्जाम टाइम में ना कौन सा हंसी मजाक आपको याद आ जाएगा और आप कर दोगे कि अच्छा कुछ ऐसा सर बोले थे तो तू तो ता, तो नंबर मिल गया, बात खत्म। फिल्म पुरस्कार 2023 उनहत्तरवें में सर्वश्रेष्ठ पिक्चर फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? Sir Rocketry the Nambi effect. Film, जो फिल्म वाले अवार्ड होते हैं उसमें सबसे पहला ध्यान राष्ट्रीय अवार्ड का, उसके बाद ऑस्कर का, उसके बाद फिर ये सब जो इधर उधर वाले होते हैं उसका ध्यान दिया करो। अभी हाल ही में किसे नैसकॉम का चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है? सर नैसकॉम के चेयरपर्सन बने हैं राजेश नाम्बियार, ठीक है, राजेश नाम्बियार। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए लॉन्च किए गए ऐप का नाम क्या था? अब देखो मजेदार है कि नहीं, तो जी ट्वेंटी के लिए ऐप का नाम था जी ट्वेंटी भारत। हम पता नहीं डाउनलोड किए थे बहुत सारे, उससे क्वेश्चन भी तुम लोग को जी ट्वेंटी का The 10 Minute Show बनाए थे, अब उसको शायद हम डिलीट मार दिए हैं, हम तो डाउनलोड किए थे इसे। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? 2022 सर कहीं महान 2022 की अध्यक्षता किसके? जी ट्वेंटी 2022, अच्छा 22 पूछ रहा है ना, हाँ हम अभी गड़बड़ा जाते, हम इसमें भारत खोज रहे थे, तो अगर भारत खोजोगे तो 2023 भी तो खोजोगे हैं, और 2024 अगर देखोगे तो फिर तुमको तो ब्राजील खोजना पड़ जाएगा ना, ब्राजील। यही है ट्राइका, जी ट्वेंटी का ट्राइका क्या है? आ, इंडोनेशिया, भारत और ये, इसी को कहा गया है जी ट्वेंटी का ट्राइका। तो अगर पूछे कि जी ट्वेंटी के ट्राइका में कौन कौन से देश शामिल हैं, तो लास्ट वाला कौन किया था, अभी वाला कौन किया, अगला कौन होगा, इसी को जी ट्वेंटी का ट्राइका, ट्रायंगल बोला जा रहा है, ठीक है लल्ला। अगला point, fire on the Ganges नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? Fire on the Ganges Radhika Iyengar के द्वारा। महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से किस राज्य में सेफ सिटी योजना शुरू की गई है? तो सर सेफ सिटी योजना हरियाणा में शुरू की गई है। निम्न में से किस राज्य द्वारा हाल ही में मुख्यमंत्री खेल पुनर्निर्माण आकांक्षा एवं आजीविका योजना सबल, कुल मिला जुला करके सबल योजना कहां शुरू किया गया है ये आपको बताना है। सर सबल योजना शुरू किया गया है हिमाचल प्रदेश में। भारत का पहला यूपीआई एटीएम निम्न में से किस स्थान पर लॉन्च किया गया है? भारत का पहला, सर भारत का पहला यूपीआई एटीएम मुंबई में लॉन्च किया गया है, ठीक है ना। अगला पॉइंट, पहला अंतरराष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस निम्न में से किस दिन मनाया गया? पहला अंतरराष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस सर सी ऑप्शन सात से। अब पहली बार यह मनाया गया है पुलिस सहयोग दिवस, इसलिए यह ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है ना। पुलिस वाले सात तारीख को साथ में है, ठीक है ना, पुलिस वाले सात तारीख को साथ में है ऐसे। <clears throat> अगला, हाल ही में <clears throat> किस शहर में क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर तीन दिवसीय जी ट्वेंटी कार्यशाला की बैठक हुई है? सर क्लाइमेट के ऊपर बैठक हुई है हैदराबाद में। अभी हाल ही में किस देश ने चंद्रमा का अध्ययन करने के लिए smart lander for investing moon SLIM को लॉन्च किया? देखिए सर जब भारत लॉन्च किया था तो वो चंद्रयान थ्री था, जापान ने लॉन्च किया है स्लिम, ठीक है ना। हाल ही में आयोजित किए गए मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है बताइएगा? मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 <clears throat> सर ये खिताब जीता है आपके आ, प्रवीणा अंजना ने। 50 क्वेश्चन पूरे हुए। अब एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आज हम लोग को मतलब यहां से 1500 स्टूडेंट और बढ़ने हैं, और लाइक तो कर दो कम से कम, शेयर जो लोग करेंगे करेंगे यार, साथ दो यार, तुम लोग पढ़ते तो हो, हम भी जोश के साथ लगते हैं, लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट, रोज हम लोग मतलब थोड़ा सा से एक, एक अच्छी खासी संख्या, अभी देखो लाइव कितने हैं, जितने भी लाइव हैं उसमें 1500 स्टूडेंट अगर आप शेयर कर दें तो जुड़ सकते हैं और एक अच्छी संख्या मिल सकती है। आप खुद से देखिए कितने लाइव हैं। तो प्लीज सभी लोग एक बार आ, शेयर कर दीजिए अपने इंस्टा पे, फेसबुक पे, ट्विटर एक्स जो आपका हैंडल है, या फिर आप जहां भी इसको शेयर कर सकते हैं, एक बार प्लीज शेयर करिएगा, ठीक है। <clears throat> 50 में आपके कितने सही हुए ये आपको पता होगा। आप चलिए इससे आगे बढ़ते हैं। तो एक बार प्लीज यार ईमानदारी से, आपको तो लगता होगा ना यूट्यूब पे हम बोल दिए क्या ही मतलब है, चलो हम तो अभी देखते रहेंगे, अभी अगला क्वेश्चन आ जाएगा, लेकिन यार आपका एक छोटा सा हेल्प मुझे कितना सहयोग देता है वो मैं ही जानता हूं। अगला, कोरापुट के काला जीरा चावल को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य में पाया जाता है बताइए? कोरापुट के सर जीआई टैग दिया गया है, यह पाया जाता है बी ऑप्शन उड़ीसा में। अगला, निम्न में से किसकी अध्यक्षता में एक राष्ट्र एक चुनाव समिति का गठन किया गया है? सर भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में। नेक्स्ट, स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किस स्थान पे किया जा रहा है? सर वो हो रहा है तमिलनाडु में, इसका भूतपूर्व चैंपियन भारत है।
स्वच्छ वायु सर्वेक्षण निम्नलिखित में से किस शहर को शीर्ष स्थान मिला है? सर इंदौर को मिला है, छठवीं बार लगातार इसने स्वच्छता में भी हासिल किया है। हाल ही में जारी की गई विश्व रिपोर्ट की वार्षिक रैंकिंग में किस देश को पहला स्थान मिला है? विश्व रिपोर्ट की वार्षिक रैंकिंग में स्विट्जरलैंड फर्स्ट पोजीशन पे है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी की गई जेंडर स्नैपशॉट 2023 रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक लैंगिक समानता, मतलब महिला पुरुष समान, ये संयुक्त राष्ट्र कब तक हासिल करना चाह रहा है? 2030 तक। अगला, Idols unearthing the power of Murti Puja नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? The power of Murti Puja, Amish Tripathi. इनकी किताब का नाम थोड़ा ऐसे ही रहता है, समझ रहे हो ना, इस, इसी तरीके से इनकी किताब का नाम रहता है। सलेम साबुदाना को जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य में पाया जाता है? सर साबुदाना तमिलनाडु में बहुत उत्पादन होता है, तमिलनाडु में। 21वें वरुण अभ्यास दूसरे चरण का आयोजन, सर वो भारत फ्रांस वाला है ना, ये तो सर अरब सागर में हो रहा है वरुण। अगला, अभी हाल ही में अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी में स्थायी सदस्य बनाया गया है। जी ट्वेंटी की स्थापना सर 1999 में हुई थी। जितने लोग मुझे एग्जाम सेंटर से या इधर उधर से देख रहे लल्ला, घड़ी का भी ध्यान दिए रहना, जैसे ही हो कि गेट खुल रहा है अंदर घुस जाना, अपना एग्जाम देना। और मैं जान रहा हूं बहुत लोग सुन के सोच रहे होंगे आज कौन सा एग्जाम है, आप परेशान ना हो, जिनका एग्जाम है वो सेंटर के बाहर है, उन्हें समझ में आ रहा होगा, या वो रास्ते में है या उनका 3 बजे वाले शिफ्ट में है, वो समझ रहे होंगे कि गुरुजी क्या कर रहे हैं। और तुम पेपर अच्छा करोगे ये भरोसा रखना, घबराओ घबराओ मत, दोहराते रहो और एग्जाम हॉल में घुस जाओ, ठीक है ना। क्योंकि इधर उधर का सोचना, सेंटर पे खड़े होकर किसी दूसरे से बात करना, क्या पता कि इसी में से क्वेश्चन फंस जाए, तो वो एक मेरा प्रयत्न है कि रिवीजन हो जाए आपका, ठीक है ना। शांति स्वरूप भटनागर के लिए 12 लोगों को चुना गया है, ठीक है। हाँ देखो कुछ लिख रहे हैं किस चीज का एग्जाम है, जिस चीज का एग्जाम है जिसका है वो जानता है, तुम तैयारी करो। यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीता? वो एक राज्य का एग्जाम है इसलिए आप सभी लोग शायद न जानते हो। यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीता? ए ऑप्शन कोको गॉफ ने, इनका नाम पूछ सकता है, ठीक है। अगला, यूएस ओपन पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? सर नोवाक जोकोविच ने। एक को खाली छोड़ दो तो तीनों में जो चार है ना, यूएस, फ्रेंच, विंबलडन, ऑस्ट्रेलियन, तीन में नोवाक जोकोविच ही पुरुष सिंगल में है। जी ट्वेंटी का मुख्यालय कहाँ है? दिए गए ऑप्शंस में जी ट्वेंटी का मुख्यालय नहीं है, ठीक है ना, दिए गए ऑप्शन में जी ट्वेंटी का मुख्यालय नहीं है। भारत के पहले भूमिगत ट्रांसफार्मर का अनावरण किस शहर में किया गया है? सर देखिए जो भूमिगत ट्रांसफार्मर है उसका अनावरण हुआ है आपके बेंगलुरु में, ठीक है ना। अगला पॉइंट, निम्न में से किस रेलवे स्टेशन का हाल ही में पिंक स्टेशन के रूप में उद्घाटन किया गया है? सर एक्चुअली वहां पे महिला कर्मचारी और महिलाओं को dedicated new Amravati railway station pink station के रूप में जाना गया। निम्न में से किसने अभी हाल ही में कक्षाओं में मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर प्रतिबंध, अगर हम अपनी क्लास में कह दें मोबाइल फोन नहीं ला, क्लास है बंद। भैया हमारी क्लास में मोबाइल फोन अलाउड है पढ़ने के लिए, बी ऑप्शन दिल्ली, ठीक है ना। अगला, जी ट्वेंटी समूह की स्थापना, ये तो हो चुका है। अगले पॉइंट पर, भारत अंतरराष्ट्रीय एमएसएमई एक्सपो और सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित किया गया? देखो एमएसएमई खूब पूछता है, एमएसएमई जो लघु मंत्रालय है वो खूब पूछता है, इसकी बैठक हुई है दिल्ली में। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा बैंक 24/7 वीडियो बैंकिंग सेवा प्रदान करने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है? तो सर वीडियो बैंकिंग सेवा प्रदान करने वाला एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक पहला बैंक बना है। निम्न में से किस राज्य ने भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज शुरू किया है? भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज शुरू किया है बी ऑप्शन तेलंगाना ने, ठीक है, तेलंगाना। अभी हाल ही में किस राज्य ने बिजली की कमी से निपटने के लिए मुख्यमंत्री सौर मिशन को लॉन्च किया है? बताइएगा। मुख्यमंत्री सौर मिशन, सर मुख्यमंत्री सौर मिशन मेघालय ने लॉन्च किया है। पारंपरिक चिकित्सा पर पहले शिखर सम्मेलन की मेजबानी निम्न में से किस स्थान पर की जाएगी? बताइए सर। वो पारंपरिक चिकित्सा पर गांधीनगर गुजरात में। इसरो सूर्य के अध्ययन के लिए अपना सौर मिशन लॉन्च करने वाली, इस मिशन का लॉन्च क्या नाम क्या है? चूंकि ये 10 महीने का करंट अफेयर पढ़ा रहा हूं तो अब तो आपको पता ही है वो लॉन्च हो चुका है, आपको सिर्फ नाम पूछ रहा है sir, that is Aditya L one. अगला, निम्न में से राज्य किस राज्य ने भारत का सबसे बड़ा आईटी हब बनाने की घोषणा की है? देखो ये क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में छप सकता है। उत्तर प्रदेश, लखनऊ के पास सीतापुर रोड पे ये बनाने की घोषणा की गई है। 75 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अगला क्वेश्चन, अनवर उल हक कक्कड़ को निम्न में से किस देश का कार्यवाहक? सर पाकिस्तान। सर अनवर उल हक, हक कक्कड़ को पाकिस्तान का कार्यवाहक बनाया गया है, ठीक है ना, कोई बात नहीं। अगला पॉइंट, एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब निम्न में से किसने जीता है? एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी सर अपना भारत जीता है, एशियन चैंपियंस ट्रॉफी। हाल ही में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी की गई रैंकिंग में कौन सा शहर दुनिया का सबसे अच्छा रहने योग्य शहर है? सर वियना, ऑस्ट्रिया, ठीक है ना, ऑस्ट्रिया में पड़ने वाला वियना दुनिया का सबसे अच्छा शहर है। अभी हाल ही में मेरा बंगाल नशा मुक्त अभियान कौन शुरू किया? तो अब ऑप्शन फंस जाएगा कि सर कौन शुरू किया होगा। इन दो प्रबल दावेदार हैं, तीन शुरू के, लेकिन शुरू किया है आपके राष्ट्रपति महोदया ने जब वो बंगाल के दौरे पे गई थी, पश्चिम बंगाल के। हाल ही में आयोजित की गई यूथ अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप का खिताब मोहित कुमार ने जीता है। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र किस राज्य में शुरू किया जाएगा? बताइएगा, ड्रोन परीक्षण केंद्र किस राज्य में? सोच समझ के बताइए। तो ड्रोन परीक्षण केंद्र ए ऑप्शन तमिलनाडु में।
हाल ही में नेहरू मेमोरियल का नाम बदलकर प्रधानमंत्री संग्रहालय और पुस्तकालय किया गया है। नेहरू मेमोरियल की स्थापना कब की गई थी सर? नेहरू, अब देखो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, नेहरू मेमोरियल का नाम क्या हो गया? प्रधानमंत्री संग्रहालय और पुस्तकालय। नेहरू मेमोरियल की स्थापना सर 1964 में हुई थी। युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर? युवाओं का आयोजन हुआ वाराणसी में। फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर इंपॉर्टेंट, यूपी के वाराणसी में हुआ है इसलिए मैं बोल रहा हूं। भारत की पहली लंबी दूरी की रिवॉल्वर का नाम क्या है? ये तो तुम लोग रटी लो, लड़कों को तो बहुत की मार देंगे अगर एक बार तुमको प्रबल से ना, प्रबल संभावना है कि भगवान के पास है तो लंबी दूरी का दूर है से एकदम प्रबल। अगला, वास्तविक समय में बाढ़ की जानकारी प्रदान करने के लिए किस ऐप को शुरू किया गया है? सर फ्लड वॉच, फ्लड मत टिक मार के आ जाना, आधे फ्लड मार के टिक आ जाएंगे, गड़बड़ा जाएगा। जी ट्वेंटी फिल्म महोत्सव का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया जा रहा है? करो आयोजन, बताओ। तो जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी फिल्म महोत्सव नई दिल्ली में हो रहा है। काफी पिक्चर दिखाई गई, <laughs> हमको नहीं पता कौन सी दिखाई गई। जी ट्वेंटी में कितने सदस्य शामिल हैं? सोचने वाली बात है सर। देखिए 19 देश और यूरोपियन यूनियन और अफ्रीकन यूनियन, बहुत अच्छा। देखिए मेरा टाइपिस्ट कितना अच्छा है। कई बार क्या होता है, जैसे ये क्वेश्चन मैं खुद नहीं टाइप करता हूं, कभी कभार टाइप टाइपिस्ट से। अब जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूं, कुछ आउट टाइप कर दिया तुमने कहा मास्टर को तो कुछ है नहीं आता। एक आध बार मेरे टाइपिस्ट की भी गलती दे दिया करो, <laughs> हमको बचा लिया करो। यू ट्वेंटी चैंपियनशिप में लगातार विश्व खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान, कोई लड़का है लड़ेगा मैडम से? नहीं नहीं आओ, नहीं वो को पिक्चर में चुप चुप के शीतल से लड़ेंगे ऐसे करके कूद के राजपाल यादव आता है, तो आओ लड़ लो। अंतिम पंघाल जी से उठा के 3 बार पटकेंगी तुम लोग को ना, सही हो जाओगे। हमको तो मान लो 5 बार। अगला, महाराष्ट्र के पहले उद्योग रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? रिस्पॉन्स 30 सेकंड बाद होता है। महाराष्ट्र के पहले उद्योग, तो महाराष्ट्र का पहला उद्योग रत्न रतन टाटा। अच्छा एक बात जरा समझना, कितने लोग लाइव हो देख लो, और मैं तुम्हें बता रहा हूं आंसर कितने लोग कर रहे हैं, 1228 लोग। इतने लोग हैं जो आंसर कर रहे हैं, बाकी के लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ देख रहे हैं। लल्ला हाथ से आंसर करना सीखो, ठीक है ना। ये जो तुम लेजीपन कर रहे हो ना, खाली मोबाइल लैपटॉप ऐसे देख रहे हो, तुम्हारे लिए नुकसानदायक है। तो वो जो चैट रेट चल रहा है ना, वो ये बता रहा है कि तुम आंसर नहीं कर रहे हो, खाली देख रहे हो दे, और फिर लास्ट में रोगे कि करंट अफेयर नहीं तैयार हुआ। ये गलत हैबिट पाल रहे हो, इसीलिए तुम्हारी मैथ भी वीक है, क्योंकि तुम पेन चलाने से बचते हो। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मैथ नहीं आएगा। बात को समझो मेरी, चैट रेट को बढ़ाओ, आंसर करो। और अब मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि अब चैट रेट क्या चल रहा है। हालांकि 1228 से 1120 पे आ गया। अगला पॉइंट बी ऑप्शन कन्याकुमारी। अगला पॉइंट, भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहां खोला गया है? भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर सर वो खोला गया है बेंगलुरु में, ठीक है ना, बेंगलुरु में।
अभी हाल ही में किस राज्य में इंडिया मेडटेक एक्सपो 2023 का उद्घाटन किया गया है? ठीक है, हाँ, इंडिया मेडटेक एक्सपो का उद्घाटन किया गया है, ए ऑप्शन गुजरात में, ठीक है ना, गुजरात। अगला पॉइंट, मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्ण भोजन पैकेट योजना निम्न में से किस के राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो यह शुरू किया गया है राजस्थान, अन्नपूर्ण योजना। अगला, निम्न में से किस राज्य ने हाल ही में भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना शुरू की है? सर ये महाराष्ट्र सरकार ने शुरू किया है, महाराष्ट्र सरकार ने। अगला पॉइंट, हाल ही में आयोजित किए फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप का खिताब किसने जीता है? आज के 200 क्वेश्चन किसी भी एग्जाम के लिए रामबाण साबित होंगे, ये मैं लिख के दे रहा हूं। फुटबॉल खिताब जीता है बी ऑप्शन स्पेन ने जीता है, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप स्पेन ने। विश्व की सबसे ऊंची सड़क का निर्माण निम्न में से किस देश में किया जा रहा है? तो सर ये निम्न में से किस देश में, ये ऑप्शन भारत में किया जा रहा है, लद्दाख साइड। फीबा बास्केटबॉल विश्व कप के 19वें संस्करण का आयोजन किस देश में नहीं किया जाएगा? मैं लिख के दे रहा हूं, जितने लोग मुझे सुन रहे हो ये वाला आंसर नहीं बन रहा होगा क्योंकि आपने उस तरीके से ध्यान नहीं दिया। ए ऑप्शन साउथ कोरिया में नहीं हो रहा, बाकी इंडोनेशिया, फिलीपींस और जापान तीनों में हो रहा है। अच्छा, फिलीपींस और फिलिस्तीन, इन दो में बड़ा कंफ्यूजन होता है ना, फिलीपींस फिलिस्तीन। अगला पॉइंट, दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट, अब ये थ्री डी डाकघर नहीं है, थ्री डी रॉकेट किस देश द्वारा लॉन्च किया जा रहा है? तो भारत। अगला, निम्न में से किस देश के द्वारा नौसैनिक अभ्यास, ठीक है ना, नौसैनिक अभ्यास मालाबार 2023 का आयोजन किया जा रहा है? सर ऑस्ट्रेलिया। निम्न में से कौन सा देश ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कर रहा है? बताइएगा। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023, सर ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 दक्षिण अफ्रीका। 100 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अब आपसे एक बार रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार थोड़ा शेयर वगैरह करते रहना। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, ठीक है ना, और लाइक तो कर ही दो, वो तो फ्री वाला पॉइंट होता है। गोपीनाथ बोरदोलोई अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा डीजी यात्रा सुविधा प्रदान करने वाला पूर्वोत्तर का पहला हवाई अड्डा बन गया। यह किस राज्य में स्थित है? सर यह स्थित है असम में। नेक्स्ट, आईएसएसएफ, अच्छा इसी में हम लोग तीन चार बार एसएस जोड़ लेते हैं ना, भले ना रहे, ये हम इंडिया वालों की आदत है, वो नहीं रुकेंगे हम लोग। आईएसएसएसएफ नहीं तो आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया है? तो सर अजरबैजान में किया गया है और भारत ने स्वर्ण पदक जीता है। निम्न में से कौन सा Ayushman Bharat digital mission microsite launch करने वाला पहला लॉन्च राज्य बना है? तो सर माइक्रोसाइट लॉन्च करने वाला पहला मिजोरम बना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, सर मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। वैसे अब आपको बता दूं चैट रेट चल रहा है 3526, ये अब इतने लोग आंसर कर रहे हैं, और अभी थोड़ी देर पहले कितने आंसर कर रहे थे, 1100 प्लस लोग। अब देखो याद दिलाना पड़ता, गलती आपकी नहीं मेरी है, मैं याद ही नहीं दिला रहा हूं।
अभी हाल ही में किसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के अध्यक्ष के रूप में चुना गया, एनजीटी, ये पूछ सकता है पेपर में। प्रकाश श्रीवास्तव आदर्श कुमार गोयल का स्थान लिए। Drunk on love the life vision and the song of Kabir, ठीक है ना, नामक किताब निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया है? सर ये ऑप्शन विपुल रिखी के द्वारा लिखा गया है। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? अच्छा तुम लोग को एक बात बताया, देखो मेरे मन में आया तो मैं बोल दे रहा हूं, मैं छुपाता उपाता नहीं हूं। ये जब मैं देखा ना ड्रंक ऑन लव, तो मुझे पता दिमाग में क्या चला, जैसे कोई लड़का हो लड़की हो या अच्छे आपका कोई दोस्त हो, उसके साथ आप एक हो कार ले लो, यहाँ पे वो बैठा हो बैठी हो, यहाँ पे आप बैठे हो बैठी हो, कार इधर की तरफ जा रही हो, पीछे खूब खाने का सामान भरा हो और खूब सारा रुपया भरा हो, और आप एक लंबी यात्रा पे निकल रहे हो, लंबी यात्रा, कोई ना टोकने वाला ना बोलने वाला, जीवन सेटल हो। मजेदार इमेजिनेशन है ना, ड्रंक ऑन लव, जीवन एकदम सेटल हो, आप जिसके साथ जा रहे हो खूब सारा नोट भरा हो, ए पाँच सौ एक हजार, आपके मोबाइल में भी खूब सारा पैसा हो स्कैन करके देने के लिए, मजा नहीं आ गया? हम अभी सोचे ऐसा, जब ये वाला आया तो हम कहा भैया शेयर कर लो, दोस्त तो अपने ही हो, कौन सा इसमें शर्माने वाली बात है, बढ़िया दो ठो दोस्त होते, लड़के लड़के, लड़की लड़की, लड़का लड़की, कोई भी मुद्दा ही नहीं, खाने का खूब बढ़िया बढ़िया कोल्ड ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक सब, आप लंबी टूर पे निकले हो, क्या जीवन में मजा है। अगला क्वेश्चन, भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन गया है? सर ए ऑप्शन, पहला देश है जो दक्षिणी ध्रुव पे गया है। और कल की तुम लोग को एक अपडेट दे दें, जब लैंडर रोवर प्रज्ञान चंद्रमा की सतह पर उतरा तो लगभग 2.5 टन वहां पे धूल उड़ी, ठीक है ना, 2.5 टन वहां पे धूल उड़ी है। और वो जो 2.5 टन जब वो उतर रहा था 23 अगस्त को, चूंकि देखो ये इस तरीके से आपका चंद्रयान थ्री उतर रहा था तो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा था, उससे वो तेजी से जा रहा था, और इधर से एंटी दिशा में रॉकेट लॉन्च किया गया, रॉकेट जैसा, ताकि जो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल है और जो आपके चंद्रयान थ्री का गुरुत्वाकर्षण बल है वो उन दोनों को बैलेंस करे। और इस बैलेंस करने की स्थिति में चंद्रमा की सतह से काफी धूल के कण उड़े, वो पाउडर के समान थे, टेलकम पाउडर, ये इसरो ने कल बताया। और धूल के कण कितने उड़े कि चंद्रमा की सतह पे जहां पे आपका चंद्रयान थ्री उतरा, जिसको आपने क्या नाम दिया है, शिव शक्ति पॉइंट, वहां के 108.2 वर्ग मीटर, 108.2 वर्ग मीटर का क्या हो गया, धूल हवा में उड़ा। तो वो सतह पूरी खाली हो गई, वो सतह पूरी खाली हो गई, और इसलिए उसको एक नया नाम दिया गया है उस सतह को। और ये जो धूल उड़ा इसको एल एप्लीगोरेथ कहा गया। ये जो धूल उड़ा ना चंद्रमा का, इसमें कई प्रकार के कण थे, इन्हीं को एप्लीगोरेथ कहा गया। और इस सतह को कुछ गोल आकार का है तो गोलाइड या कुछ ऐसा नाम दिया गया है, मुझे अभी याद था, आप जबान पे नहीं याद आ रहा है, तो आपसे पूछ सकता है कि एपेली गोरथ क्या है और ये आपके चंद्रमा का जो नया एक स्ट्रक्चर बना वो क्या है। तो ये चीज आपको थोड़ा सा इतना याद रखना होगा, ठीक है ना, ये याद रखना होगा क्योंकि ये इस समय आज चर्चा में है, ठीक है। मैं बता दूंगा शॉर्ट्स के माध्यम से मैं बना के बता दूंगा, ठीक है। चंद्रयान थ्री की सफलता के बाद इसरो निम्न में से किसके साथ मिलकर अगला लूपेक्स मिशन को लॉन्च करेगा? सी ऑप्शन जापान के साथ। अगला, अभी हाल ही में खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? क्या हुआ वहां का? सैटरडे। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अस्मिता महिला लीग। ये पूछ देगा, वो गवर्नमेंट है बाबा की, वो पूछ देंगे ये सब, अस्मिता अस्मिता। एनसीईआरटी के किस कक्षा के पाठ्यक्रम में राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर नया अध्याय शामिल किया गया है? सर एनसीईआरटी के बी ऑप्शन साथ में, और एनसीईआरटी ने अपनी किताबों में इंडिया की जगह क्या लिखेगा? भारत लिखेगा, ठीक है, भारत। हाल ही में एनटी रामा राव की याद में एक स्मारक सिक्का जारी किया गया, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? सर एनटी रामा राव आंध्र प्रदेश के हुआ करते थे। केंद्र सरकार ने अवैध खनन, जैसे नहीं कोयला की खानें होती हैं, मैं तो अब अब अवैध खनन उनन कोलरी खूब शब्द आजकल मैं सुन रहा हूं, और एक को कौन सा पद है इसमें, सरदार माइनिंग माइनिंग सर माइनिंग सरदार, ये पद भी सुन रहा हूं, जहर न कर दे जीवन में। कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया सर? ये माई लॉन्च लॉन्च किया गया खनन प्रहरी, हम इसी से प्रहरी बन जाएंगे पहुंच के, बता रहे हैं। हाल ही में द्विवार्षिक बहुपक्षीय त्रिय सेवा अभ्यास ब्राइट स्टार 23 नामक किस देश के बीच आयोजित किया गया है? ठीक है, तो राइट आंसर है ए ऑप्शन मिस्र, राइट ऑप्शन है ए मिस्र, ठीक है ना। अगला, हाल ही में एमरसन मांगवा निम्न में से किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? एमरसन मांगवा, तो एमरसन मांगवा डी ऑप्शन जिम्बाब्वे के, जिम्बाब्वे के। किस शहर ने देश की बेस्ट स्मार्ट सिटी का पुरस्कार जीता है? ग्वालियर, इंदौर, बेंगलुरु, प्रयागराज। तो सर बेस्ट स्मार्ट सिटी का जीता है बी ऑप्शन इंदौर ने। नेक्स्ट, श्रीलंका में पर्यटन के स्रोत बाजार के रूप में पहला स्थान किस देश को प्राप्त हुआ? पर्यटन का स्रोत। सर पर्यटन का स्रोत श्रीलंका का भारत है। अब यही वजह है श्रीलंका ने अभी कुछ देशों को वीजा ऑन अराइवल फ्री कर दिया है, उसमें भारत है, तो भारत के लोग वहां पर्यटन करने जा रहे हैं, श्रीलंका की इकोनॉमी को फायदा हो रहा है, तो यही करेगा। वर्ल्ड आर्चरी, आर्चरी मतलब तीरंदाजी, समझ रहा हूं। वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में भारत को कौन सा पदक जीता है? तो सर भारत ने पदक जीता है स्वर्ण पदक। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश में ब्रिक्स 2023 का आयोजन किया जाएगा? सर ब्रिक्स 2023 का आयोजन बी साउथ अफ्रीका में किया जाएगा। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? सर अभी का लेटेस्ट रिपोर्ट में मुकेश अंबानी जी हैं।
निम्न में से किसके द्वारा नया Savera free coaching and allied नामक योजना शुरू की गई है? नया Savera free coaching and allied, sir ये शुरू किया है केंद्र सरकार ने। अभी हाल ही में जारी की गई फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में किस कंपनी को पहला स्थान? सर पहले स्थान पे है वालमार्ट, ठीक है ना। नवरत्न कंपनी का दर्जा इसमें से किसको मिला है? सर नवरत्न कंपनी ओएनजीसी विदेश लिमिटेड, नवरत्न। निम्न में से कौन एक सीजन में दो टाइटल जीतने वाली दुनिया की पहली तीरंदाज बन गई हैं? पूछेगा सर एक सीजन में दो जीती हैं अदिति स्वामी, भारतीय मूल की हैं, ठीक है। निम्न में से कौन अभी हाल ही में तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? बस दम लगा के आंसर करो लल्ला। तिरासीवें ग्रैंड मास्टर आदित्य सामंत बने हैं। बायकुला रेलवे स्टेशन किस राज्य में स्थित है जिसे हाल ही में यूनेस्को का सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार दिया गया है? सर बायकुला महाराष्ट्र में। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा संभावना है आज नहीं तो कल पेपर में पूछने का। बायकुला रेलवे स्टेशन। मेरा गांव मेरी धरोहर 100% सही है नामक पहल किसके द्वारा शुरू की गई है? अमित शाह जी के द्वारा, गृह मंत्री और पहले देश के केंद्रीय सहकारिता मंत्री भी हैं। अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? सर सी ऑप्शन 1309 का। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता निम्न में से किस देश में की गई है? तो निम्न में से बी ऑप्शन भारत में की गई है। भाई जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस भारत का पहला मत्स्य पालन अटल उष्मायन केंद्र कहां पर? भारत का पहला मत्स्य पालन केंद्र बताओ। अब ये वाला शब्द अटल वाला टफ है तो रोक के अपने आप को बस ध्यान दिए रहो। सर वो बनाया जा रहा है आपके केरल यूनिवर्सिटी, मछली उधर ही जाना है ना, समुद्र उमुद्र है। अगला, जीवन किरण नामक योजना निम्न में से किसके द्वारा शुरू की गई है? सर जीवन किरण भारतीय जीवन बीमा निगम। लखपति दीदी योजना, सर लखपति दीदी उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड किस राज्य, ये तो वो भी शुरू किया ना पश्चिम बंगाल, ठीक है ना। इसको एक बार देख लेना, ठीक है, प्लीज इसको एक बार वेरीफाई करिएगा, ठीक है। अगला, चंद्रयान थ्री अभियान भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन होगा? सर चंद्रयान थ्री भारत का तीसरा मिशन है, वन टू हो चुका है, थ्री लिखियो, तीसरा ही है। निम्न में से किसने महिला premier league? Sir Mumbai Indians ने जीता है, ठीक है ना, मुंबई इंडियंस ने मुंबई में। आजाद नामक पुस्तक, सर ये कांग्रेस के नेता गुलाम नबी आजाद जी की आत्मकथा है आजाद नामक पुस्तक। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है बताइएगा? तो सर अध्यक्ष के रूप में ए ऑप्शन के वी साजी जी को। निम्न में से किस देश ने दुनिया की पहली तरल हाइड्रोजन संचालित नौका शुरू की है? तरल हाइड्रोजन संचालित नौका सी ऑप्शन नॉर्वे ने शुरू किया है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का आयोजन किस राज्य द्वारा किया गया है? Khelo India university games, sir Khelo India university games का आयोजन उत्तर प्रदेश के द्वारा किया गया है। तुर्की में भारतीय सेना के द्वारा भूकंप पीड़ितों के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था?
बताओ। तो सर भूकंप पीड़ितों के लिए डी ऑप्शन ऑपरेशन दोस्त। निम्न में से कौन 100% विद्युतीकरण रेलवे नेटवर्क वाला पहला राज्य बना है? सर हरियाणा बना है। ये मैं रिवीजन करा रहा हूं, मैं बार बार कह रहा हूं, मैं कुछ नया नहीं पढ़ा रहा हूं, इसलिए मैं तेज पढ़ा पा रहा हूं। 2025 में प्रतिष्ठित विश्व संरक्षण कांग्रेस की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सर विश्व संरक्षण कांग्रेस की मेजबानी संयुक्त अरब अमीरात। स्लीनेक्स नामक युद्धाभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? सर भारत और श्रीलंका। नहीं वो देखो S L I N, S L से श्रीलंका, I N से। अगला पॉइंट, अभी हाल ही में बसहोली पेंटिंग को भौगोलिक संकेतक मिला, यह किससे संबंधित है? जम्मू से। अगला, हाल ही में जारी की गई इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? सर जस्टिस रिपोर्ट में कर्नाटक को पहला स्थान है। एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला आहार 2023 कहां आयोजित हुआ है? आहार आयोजित हुआ है ए ऑप्शन दिल्ली में, ठीक है ना, दिल्ली में। निम्न में से क्रिकेट में एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला बन गई हैं। सर क्रिकेट में एम्पायरिंग करने वाली किम कॉटन, ठीक है ना, किम कॉटन पहली महिला बनी है। ए ऑप्शन इसका सही है, ए ऑप्शन। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? ये तो स्टैटिक हो गया सर, हाँ ठीक है ना, एक दो स्टैटिक। निम्न में से किस देश में ओरियन नामक बहुराष्ट्रीय अभ्यास शुरू किया जाएगा? ओरियन, सर ओरियन नामक बहुराष्ट्रीय अभ्यास फ्रांस में। निम्न में से किससे अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार कल्याणपुडी राधाकृष्ण राव को। अभी हाल ही में फिनलैंड नाटो का कौन सा सदस्य बन गया है? सर फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य बना है, ठीक है ना, फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य बना है। अगले पॉइंट पे आएंगे लल्ला, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और मैं आपके लिए कुछ खास भी यहाँ पे करने जा रहा हूं, जरा सा उसको भी आप लोगों को आ, समझना है, क्योंकि मेरा उद्देश्य हमेशा होता है कि मैं आप लोगों को कुछ ऐसी चीजों से भी अवगत कराता रहूं जो देश, समाज, दुनिया के लिए जरूरी है। अब जरा सुनिएगा, आ, किसी को भेजो, ठीक है, यहां पे क्योंकि आ, ये जो है आपके लिए मैं बताऊं 150 क्वेश्चन, ये जो क्लास की पीपीटी है ये लगभग 150 क्वेश्चन के लिए मैंने वादा किया था, ये 200 की है, वो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। एक बहुत बड़ा मुद्दा लल्ला चल रहा है और मैं इसको इतने पे रोक रहा हूं क्योंकि जो अन्य हमारे स्टूडेंट हैं जो UPSSSC PT का एग्जाम देने जा रहे हैं, आपको ऑल द बेस्ट। और मैं चाहूंगा आप हजारों लड़के उन UPSSSC के स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट बोलिए जिनका आज और कल एग्जाम है। और याद रखिएगा आज शाम सात बजे मैं उसके ऊपर क्या करने वाला हूं, सेशन भी लेने वाला हूं, ठीक है ना। आज शाम सात बजे मैं उसके ऊपर सेशन भी लेने वाला हूं, ये भी आप याद रखिएगा। किसके ऊपर? एक्चुअली UPSSSC PT के ऊपर, UPSSSC PT के ऊपर। तो शाम सात बजे जो आज UPSSSC PT का पेपर होगा उसका संपूर्ण निचोड़, और आप सब आप, क्योंकि कल भी उसका पेपर है, तो मैं चाहता हूं कि आप सब लोग आज आके देखिएगा उसमें कैसा करंट अफेयर आया, उसमें जीएस का लेवल कैसा आया। और हां, सबसे बड़ा मुद्दा अभी The 10 Minute Show करने जा रहा हूं आपके लिए, The 10 Minute Show. और आप जानते हैं कि इस The 10 Minute Show की वैल्यू क्या है, ठीक है ना। आपके लिए जो The 10 Minute Show है आज देश का मुद्दा है। जरा जानिएगा कि ऐसा क्या है कि कतर ने हमारे सात भूत आठ भूतपूर्व सैनिकों को सजा है मौत सुनाई है और भारत उस पे क्या कर पाएगा। The 10 Minute Show. यार बात देश की है, आपका सुझाव और आपका जानना बेहद जरूरी है। बहुत ही चर्चाओं में है ये मुद्दा, तो इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स भी शायद आपके एग्जाम में काम आ जाएं, लेकिन उससे ज्यादा बात बात देश की है। क्यों ये आठ लोग कतर की कंपनी में काम करने गए, कहां गए, इनको फंसाने के पीछे किसका हाथ है, भारत सरकार अगला क्या कदम उठाएगा और क्यों कतर ने इन्हें सजा है मौत सुनाई है, क्या उसमें इजराइल और पाकिस्तान का कनेक्शन है, ये सारी बातें अभी मैं आपको बताने वाला हूं The 10 Minute Show में। <clears throat> मैं ये नहीं कहूंगा कि सब चीज आपके एग्जाम के लिए होता है, कुछ चीज आपकी जानकारी और आपके देश के लिए होता है। तो अब The 10 Minute Show का थोड़ा स्वरूप बदला हुआ भी है। मैं हर उस मुद्दे पे चर्चा करता हूं जो देश से जुड़ा होता है, जो हमसे आपसे जुड़ा होता है। तो इन आठ सैनिकों के लिए, इनकी एज 50 प्लस है, 60 प्लस है बेचारों की, और इनको सजा है मौत, फर्जी टाइप का काम हो रहा है, मैं आपको ईमानदारी से बता रहा हूं। अब पाकिस्तान ने सबसे पहले कहा था कि ये जासूसी कर रहे हैं। मैं अभी आपको इसमें The 10 Minute Show में एक एक चीज बता दूंगा कि क्या है ये पूरा मुद्दा। तो आप सभी लोग आ रहे हो ना तुरंत, आप सभी लोग आ रहे हैं ना तुरंत, एकदम टू द पॉइंट तुरंत। ऐसा एक सेशन लगा हुआ है, पांच सात मिनट अगर आप देंगे तो कुछ देश के बारे में और कुछ एक नई बात आपको पता चलेगी, ठीक है ना। तो आप भी आके कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या ये कतर सही कर रहा है या कुछ इसमें जेन्युइन है और भारत का अगला कदम क्या होना चाहिए। कतर से भारत के रिलेशंस बड़े अच्छे हैं। तो थैंक यू सो मच। इस वाले सेशन में मैं आपका वेट कर रहा हूं। ये वाला सेशन जो चल रहा है इसको एंड करने जा रहा हूं, एंड करने जा रहा हूं। और लास्ट में UPSSSC PET के मेरे दोस्तों, शाम को आप लोग मेरे से जुड़िएगा। <clears throat> कल जो आपका 29 तारीख को पेपर, उसके लिए संपूर्ण निचोड़ करवाऊंगा कि कल के लिए एक्सपेक्टेड पेपर कैसा आ सकता है। तो ऑल द बेस्ट UPSSSC PET के मेरे स्टूडेंट्स, और The 10 Minute Show में हम लोग जुड़ते हैं इस सेशन में। प्लीज आप सभी का रहना इसमें जरूरी है, ठीक है ना, ये आपका सभी का इसमें रहना जरूरी है। एक मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर ये सेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है।